Hey guys, welcome back to the channel Commerce Ki Duniya. Guys, आज की इस वीडियो में हम अकाउंटिंग रेशो के अपने न्यू टॉपिक को कवर करने वाले हैं। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Liquid Ratio के बारे में। In previous video we have discuss about current ratio and we have given you an example of current ratio and we gave you the method how to calculate current ratio. So guys, accounting ratio के इसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए आज हम जानने वाले हैं Liquid Ratio के बारे में। What is liquid ratio and how do we calculate liquid ratio, आज की इस पूरी वीडियो को देख करके आपको समझ में आ जाएगा। But before starting this video मैं आपसे केवल और केवल एक सजेशन देना चाहूँगा कि अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है जिसमें हमने आपको करंट रेशो से रिलेटेड ए टू जेड सारी जानकारी दी है, क्या होती हैं करंट असेट्स, क्या होती हैं करंट लाइबिलिटीज़, ये सब अगर आपने नहीं देखा है तो बस आप इस टॉपिक को समझने से पहले वो वीडियो ज़रूर देख लें, जिससे आपको ये टॉपिक बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा। गाइस, करंट रेशो का पूरा का पूरा टॉपिक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है सेंड कर दूंगा और आप इस वीडियो में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा कर के वो सारे टॉपिक कवर कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं क्या होता है Liquid Ratio. तो सबसे पहले Liquid Ratio के बारे में आपको बता दूं, इसको हिंदी में कहते हैं त्वरित अनुपात, यानी जो रेशोज हमारे उन एसेट से निकल के आए जो एसेट या तो कैश के रूप में हो या फिर कैश के इक्विवेलेंट हो। जिन एसेट को कैश और कैश के इक्विवेलेंट होने में थोड़ा बहुत भी समय ज़्यादा लग जाता है, उन एसेट को यहाँ पर छोड़ दिया जाता है। धीरे धीरे आपको बात समझ में आने लगी होगी कि यहाँ पर केवल और केवल उन एसेट को लिया जाएगा जो अभी यानी कि एट प्रेजेंट में कैश या कैश के रूप में हो या फिर उनको बहुत ही कम समय में कैश के रूप में कन्वर्ट किया जा सके। लेकिन ज़्यादा समय अगर किसी एसेट को कन्वर्ट होने में लग जाता है तो उस एसेट को यहाँ पर नहीं लिया जाएगा। ठीक है, Liquid Ratio को Quick Ratio, acid test ratio भी कहा जाता है और इसको हिंदी में अम्ल परख अनुपात भी कह सकते हैं। सो गाइस, ये टॉपिक आपके ट्वेल्थ अकाउंटिंग रेशोज का भी है, साथ ही साथ बी कॉम ऑनर्स और बी कॉम के टॉपिक में तो ये शामिल है ही। तो चलिए इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। Liquid Ratio, Quick Ratio या acid test ratio is a liquidity ratio which measures the ability of the enterprise to meet its short term financial obligation, that is liabilities. किसी भी बिजनेस या फर्म की लाइबिलिटीज़ को, शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज़ को पेमेंट करने के लिए जो एबिलिटी शो करती है वो रेशो क्या कहलाता है? Liquidity Ratio कहलाता है, Liquid Ratio कहलाता है। ये Liquidity Ratio का ही पार्ट है और Liquidity Ratio में पहले नंबर पे हमने जो रेशो आपके साथ डिस्कस किया है वो था करंट रेशो और ये दूसरा है Liquid Ratio. ठीक है, तो it is a relationship of liquid assets and current liabilities. ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि Liquid Ratio किस किस चीज़ से फाइंड आउट किया जाएगा। तो Liquid Ratio जो आपका फाइंड किया जाएगा वो आपकी लिक्विड असेट और करंट लाइबिलिटीज से फाइंड किया जाएगा। सो गाइज, करंट लाइबिलिटीज तो हमने समझ लिया है, लेकिन ये लिक्विड असेट क्या होती हैं इनको जानना भी बहुत ज़रूरी है। आइए चलते हैं और बात करते हैं इसके फॉर्मूला की कि फ-, क्या है formula Liquid Ratio को फाइंड करने का। तो Liquid Ratio equals to liquid asset upon current liabilities. Liquid assets upon current liabilities से आप Liquid Ratio को फाइंड कर सकते हैं। और जो Liquid Ratio होता है आपका वन रेशो वन सबसे बेस्ट माना जाता है। ये क्वेश्चन आपको एमसीक्यूज में मिल सकता है कि Quick Ratio, acid test ratio या फिर Liquid Ratio बेस्ट कौन सा होगा, तो वो होता है वन रेशो वन, जिसे करंट रेशो होता है टू रेशो वन, यहाँ पर Liquid Ratio होता है वन रेशो वन। ठीक, अब मैं बात कर रहा था आपसे लिक्विड एसेट क्या होती हैं। ठीक, क्योंकि हमने करंट एसेट्स तो पिछली वीडियो में सीख लिया है, लेकिन हमें लिक्विड एसेट भी जाननी है और ज़्यादा वीडियोस ना बन पाए, जिससे एक टॉपिक ज़्यादा वीडियोस में अगर जाएगा तो फिर दिक्कत होगी, इसलिए इसी वीडियो में हमने ये सब कवर करने की कोशिश भी की है। लिक्विड एसेट की बात करें तो these are those asset which are either in cash और कैश इक्विवेलेंट, जो कैश या कैश के इक्विवेलेंट में हो, और इनमें कौन-कौन सी एसेट को शामिल किया जाता है ये देख लीजिए। करंट इन्वेस्टमेंट, ट्रेड रिसीवेबल जिसमें bill receivable, debtor, provision for doubtful debts, ये शामिल किए जाएँगे। Cash and cash equivalent, short term loan and advances, other current asset. Other current asset में आप inventory, prepaid expense, accrued incomes and advance tax को छोड़ देंगे। ठीक, या फिर आपको अगर लिक्विड, अ, एसेट पता लगानी है और आपको करंट एसेट दे रखी है तो ये आपके बहुत काम आने वाला है ये फॉर्मूला। इस फॉर्मूले से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन डायरेक्टली आपसे नहीं पूछा जाएगा, यहाँ पर कुछ ना कुछ आपको फाइंड करना ही पड़ेगा। तो लिक्विड एसेट निकालने का फॉर्मूला है, करंट एसेट जो भी दी गई है आपकी, उसमें से आप अगर आप इन्वेंट्री और प्रीपेड एक्सपेंस को माइनस कर देते हैं, सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो आपका लिक्विड एसेट फाइंड हो जाता है। सो गाइज, इस वीडियो में हमने आपको लिक्विड एसेट से रिलेटेड सारी जानकारी प्रोवाइड कर दी है। अब अगली वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि किस तरह से Liquid Ratio को फाइंड आउट किया जाएगा। तब तक आप ये सारी चीज़ों को बहुत ही आराम से देख करके समझिए, और आपको बस एक छोटा सा सजेशन ये भी दूंगा कि आप इस वीडियो को देखकर अपने नोट्स भी प्रिपेयर करते रहिए, क्योंकि ये नोट्स आपको काफ़ी हेल्प करेंगे आने वाले समय में। सो गाइस, बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ, और ये वीडियो आपको कैसी लगी इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके ज़रूर बतलाएं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ इस फ्रेंड अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को कर दीजिए शेयर। और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमें हमारे अदर वेबसाइट्स पर, अदर सोशल नेटवर्किंग साइट्स पर भी आप फॉलो कर सकते हैं। हमारा फेसबुक पेज है Commerce Ki Duniya, जो कि आपको बहुत ही आसानी से वीडियो प्रोवाइड कराता है। साथ ही साथ हमारा टेलीग्राम पर भी अब चैनल है और आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं जितेंद्र शर्मा ऑफिशियल करके। सो गाइज, आप हमें और हमारे Commerce Ki Duniya के इनिशिएटिव को आगे बढ़ाने में हमारी हेल्प कीजिए, जिससे हम Commerce की कम्युनिटी को और आगे बढ़ा सकें। और जो हमारे Commerce के स्टार्स हैं जो अभी साइन नहीं कर पा रहे हैं, कहीं इधर उधर उनकी जो लाइटनिंग है, ब्राइटनेस है, वो गुम हो गई है, उनकी ब्राइटनेस को हम वापस ले आएँ। So guys, thank you so much. इसी तरह से अपना प्यार बना करके रखिए, आपके साथ हम इसी तरह से आगे भी वीडियोस प्रोवाइड कराते रहेंगे। तो बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ।